तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं दो ऐसी कंपनियों के बारे में जिन्होंने stock split अनाउंसमेंट किया है। तो यहां पर हम देखेंगे आज कि क्या कभी भी जब कंपनी बोनस अनाउंसमेंट करती है या फिर stock split अनाउंसमेंट करती है या फिर डिविडेंड अनाउंसमेंट करती है तो क्या आंख बंद करके सिर्फ न्यूज़ को सुनते ही जाके आपको उस स्टॉक को बाय कर लेना चाहिए। और बहुत सारे लोग चार पाँच रुपए का स्टॉक अगर stock split होता है या बोनस अनाउंसमेंट करता है तो फट से जाते हैं और बिना कुछ एनालिसिस किए उसे खरीद लेते हैं और खरीदने के बाद वो उस ट्रैप में फंस जाते हैं कि जितनी वो क्वांटिटी खरीदते हैं उसके लिए कोई भी बायर नहीं होता है और ये सेल करने पर लगे रहते हैं, लेकिन जब कोई बायर ही नहीं होता है तो आपका जो स्टॉक है वो कभी सेल होता ही नहीं है। तो आज की वीडियो में मैं आपको साफ बता रहा हूं, इन दोनों शेयर्स को आपको नहीं खरीदना है और क्यों नहीं खरीदना है वो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। अगर आपको लगता है कि सिर्फ स्टॉक का नाम देखना है और चले जाना है तो बेसिकली आप इस वीडियो को अभी छोड़ सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद एटलीस्ट वो लोग जो इस वीडियो को पूरा देखेंगे, दस से पंद्रह मिनट यहाँ इन्वेस्ट करने वाले हैं, वो लोग कभी भी इस तरह के स्टॉक्स को नहीं खरीदेंगे और अपना पैसा सेव कर पाएंगे यहाँ स्टॉक मार्केट में। जो लोग नहीं देखते हैं वीडियो, बहुत सारे लोग इसमें, क्योंकि एक स्टॉक ऐसा है जिसमें अपर सर्किट लगा हुआ है। अब मुझे ये नहीं समझ में आया कि अपर सर्किट लगा क्यों है, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है कि उस स्टॉक को बाय करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, लेकिन आंख बंद करके क्योंकि उन्होंने stock split की न्यूज सुन ली है और वो उसको खरीदे जा रहे हैं। तो बहुत सारी चीजें आज की इस वीडियो में आपको सीखने को मिलेगी। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही मीनिंगफुल होगा और आपको हेल्प करेगा कि किस तरह के स्टॉक्स जो है वो आपको नहीं खरीदने चाहिए जब भी stock split या बोनस की न्यूज आती है। तो बिना देरी किए चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और स्टार्ट करते हैं पहले स्टॉक से। तो दोस्तों जो पहला स्टॉक है वो है सेवन हिल इंडस्ट्रीज लिमिटेड। यहां पर कंपनी ने वन रेस टू टेन का stock split अनाउंसमेंट किया है, यानी कि दस रुपए की फेस वैल्यू कंपनी एक रुपए की फेस वैल्यू करने जा रही है। यानी कि जब दस रुपए की फेस वैल्यू को एक रुपए की फेस वैल्यू में कंपनी स्प्लिट कर देती है तो वो हो जाता है वन रेस टू टेन का stock split. तो इसका मतलब अगर आपके पास सौ शेयर होंगे तो वो हजार शेयर बन जाएंगे। सोचिए आप, सौ शेयर हजार शेयर बन जाएंगे। और करंट स्टॉक की प्राइस कितनी चल रही है, चार रुपए के आसपास। कंपनी ने रिकॉर्ड डेट रखी है अट्ठारह अक्टूबर की, एक्स डेट है चौदह अक्टूबर, तेरह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस या फिर उससे पहले इस स्टॉक को बाय करना है ताकि आप stock split के लिए एलिजिबल हो जाए। लेकिन आपको खरीदना ही नहीं है, इसलिए इस पर तो दिमाग ही नहीं लगाना कि ये जो डेट्स हैं क्या है, सिर्फ मैंने आपको बताया है। अगर बात करते हैं हम डायरेक्टली इसके फंडामेंटल्स की, तो सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर पांच करोड़ का मार्केट कैप है, यानी पूरी कंपनी ही पांच करोड़ की है। चार रुपए इसकी करंट स्टॉक की प्राइस चल रही है, बुक वैल्यू चार रुपए इक्कीस पैसे है। अब आप देखिए फेस वैल्यू दस रुपए है जो कि stock split के बाद हो जाएगी एक रुपए। रिजर्व्स कंपनी के पास नहीं है, नेगेटिव, फ्री कैश फ्लो नहीं है, प्रोमोटर्स के पास कोई होल्डिंग नहीं है, तो जब कोई होल्डिंग है ही नहीं तो गिरवी क्या रखेंगे।
आप देखिए तेरह करोड़ का तो डेट है कंपनी के पास, इससे पहले जो था वो तेईस करोड़ था। कंपनी ने डेट रिड्यूस किया मान सकते हैं, लेकिन यहाँ पर पांच करोड़ का मार्केट कैप है और तेरह करोड़ का डेट है कंपनी के पास। अगर आप यहाँ पर देखिए रेवेन्यू वर्सेस प्रॉफिट का ग्राफ इनका, तो ये सारी की सारी वैल्यू करोड़ के अंदर, और यहाँ पर आपको सिर्फ लॉसेस ही इस कंपनी में दिखाई दे रहे हैं। मतलब आपको कभी भी पिछले दो हज़ार अठारह से अगर बात करूँ तो यहाँ पर कहीं भी प्रॉफिट नहीं हुआ है कंपनी को, कंपनी कंटिन्यूअस लॉसेस में जा रही है। तो यहाँ पर मैं आपको बहुत सारी चीजें और बताने वाला हूँ अभी इस स्टॉक के बारे में, तो आपको उसको देख के पता लग जाएगा कि यार ऐसे स्टॉक में तो कभी घुसना ही नहीं चाहिए, क्योंकि घुस भी गए ना अगर गलती से तो निकलना बहुत मुश्किल हो जाएगा आपके लिए। ठीक है, अब सबसे पहले एक चीज समझने की जरूरत है, stock split होता कब है? जब भी किसी कंपनी की प्राइस इतनी ज्यादा हो जाती है कि रिटेल इन्वेस्टर, आपके और मेरे जैसे इन्वेस्टर उसको लेते हुए डरता है। जैसे अभी आज की डेट में जब मैंने stock split की न्यूज आई थी I R C T C की, तो सत्ताईस सौ रुपए में I R C T C खरीदा था और आज की डेट में अड़तालीस सौ रुपए से ऊपर चल रहा है। तो आप देखिए सत्ताईस सौ रुपए से अड़तालीस सौ की रैली जो है वो मैंने एंजॉय करी है, क्योंकि मुझे पता था कि मोनोपोली बिजनेस है, stock split की न्यूज है, स्टॉक बढ़ेगा। सत्ताईस सौ रुपए भी बाय कर लिया। बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि यार कब बाय करें, stock split की न्यूज आती है। तो यार जब न्यूज आती है, स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रांग है तो उसी वक्त बाय करो ना, क्योंकि उसके बाद तो वो स्टॉक बढ़ जाएगा। और फिर क्या होगा कि शेयर की प्राइस जो होती है वो क्या होती है, एडजस्ट हो जाती है एक्स डेट के दिन। तो इस दिन इसके लिए स्टॉक में क्या होगा कि वैसी पेनी स्टॉक है, चार रुपए का स्टॉक है, वन रेस टू टेन का रेशियो है, तो क्या होगा ये चालीस पैसे का स्टॉक हो जाएगा एक्स डेट के दिन। चौदह तारीख को ये जो स्टॉक है वो चालीस पैसे पे स्टार्ट होगा। ठीक है, फिर डिमांड अगर ज्यादा है तो ये बढ़ जाएगा नो डाउट, लेकिन आगे जो बताने वाला हूं वो ध्यान से देखिएगा। चलते हैं वॉल्यूम की तरफ। दोस्तों ये मैंने ग्राफ ओपन कर लिया है सेवन हिल इंडस्ट्रीज का। यहां पर अगर आप देखें तो इस स्टॉक में वॉल्यूम की बहुत ज्यादा शॉर्टेज है। ये मान लो वॉल्यूम तो रहता ही नहीं है, सौ का वॉल्यूम। आगे बढ़ते हैं, सौ का वॉल्यूम, इसके बीच में कितने, कई बार तो बहुत टाइम निकल जाता है जब ये ट्रेड ही नहीं होता है। तो ये देखने की जरूरत है इक्कीस का वॉल्यूम। इक्कीस का वॉल्यूम किसे बोलते हैं? अब तीन रुपए का स्टॉक है तो बहुत सारे लोग क्या सोचेंगे यार हजार क्वांटिटी तो खरीद लेते हैं, हजार क्वांटिटी खरीद लोगे तो होगा क्या भाई। ये एक का वॉल्यूम देखिए यहाँ पर, एक सिंगल एक क्वांटिटी का वॉल्यूम, यानी कि अगर आपने खरीद लिया और आप सेल करने लगे हुए हैं, कोई बायर ही नहीं मिलेगा आपको। तो सबसे पहले बात तो ये ध्यान देने की जरूरत है कि बायर ही नहीं मिलेगा तो आप इतनी क्वांटिटी खरीद के करोगे क्या। तो पहले तो ये चेक कर लिया कीजिए, पांच साल का चार्ट है, तीन साल का चार्ट भी अगर आप देख लो तो यहाँ पर आपको कोई भी वॉल्यूम नहीं मिल रहा है। तो आप ये वॉल्यूम जरूर चेक कर लिया कीजिए कि किसी स्टॉक में वॉल्यूम है भी कि नहीं है। ये इसका पीयर कंपैरिजन है। पीयर कंपैरिजन देखिए कि कौन है इसके competitors, Bajaj finance, Bajaj Finserv, S B I card, H D F C A M C, Muthoot finance, Bajaj holdings. यार कहाँ स्टैंड करेगा ये स्टॉक, आप ये तो देखो इनकी हालत कैसे खराब हो रही है। रिटर्न ऑन इक्विटी देखो इनका माइनस तेईस पॉइंट इकतालीस परसेंट है। और दिखाता हूं मैं आपको इसके फाइनेंशियल्स, रुकिए। ये ईयर वाइज इनका प्रॉफिट लॉस है। तो सबसे पहले एक चीज ध्यान देने की जरूरत है, सेल्स कितनी हो रही है। तो यहां पर अगर आप सेल्स देखेंगे तो सेल्स तो हो ही नहीं रही।
या तो नेगेटिव है, एक्सपेंसेस बढ़ते जा रहे हैं, एक्सपेंसेस हो रहे हैं, तो प्रॉफिट क्या होगा, नेगेटिव होगा ना भाई। जब इन कंपनी कुछ कमा के नहीं दे रही है, जब रेवेन्यू जनरेट नहीं कर रही है, तो प्रॉफिट होगा कहां से। आप देखिए यहाँ profit before tax, profit after tax, net profit क्या है, नेगेटिव है, कंटिन्यूअस नेगेटिव चल रहा है। आप देखिए दो हज़ार दस से बात करें तो कंटिन्यूअस नेगेटिव है, तो क्यों उलझना ऐसे शेयर में। और दिखाता हूं आपको, बैलेंस शीट देखिए, रिजर्व्स कंपनी के पास कितने हैं, नेगेटिव, रिजर्व सही नहीं कंपनी के पास, बोरोइंग तेईस पॉइंट अड़तीस करोड़ है। तो इस तरह के स्टॉक्स जो हैं इनसे आप बचा कीजिए कि जिनका रेवेन्यू कुछ नहीं है, प्रॉफिट जनरेट नहीं कर रही है कंपनी, रिजर्व्स कुछ भी नहीं है, बोरोइंग बहुत ज्यादा है, तो ऐसे स्टॉक, और वो भी चार पांच रुपए पे स्टॉक स्प्लिट कर देती है कंपनी, क्यों करने की जरूरत है भाई। चार रुपए का स्टॉक तो कोई भी खरीद सकता है ना, स्टॉक स्प्लिट करने की जरूरत कहां पड़ रही है। चालीस पैसे का बना देंगे उसको, फिर क्या है, ऑपरेट करते रहेंगे, कुछ दिन अपर सर्किट मारेंगे ऑपरेटर, फिर उसके बाद लोअर सर्किट चलेगा। तो यही सारी चीजें हैं जो मैंने आपको बताई। ऐसे स्टॉक में कभी भी मत घुसिए जहां पर प्रमोटर की होल्डिंग नहीं है, स्टॉक जो है बहुत कर लो प्राइस पे ट्रेड कर रहा है और उसके बाद भी कंपनी स्टॉक स्प्लिट अनाउंसमेंट कर रही है। सिर्फ स्टॉक स्प्लिट के अनाउंसमेंट पे कोई भी शेयर खरीदना नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। पूरा प्रॉपर एनालिसिस कीजिए कि सच में ऐसे स्टॉक में जाना भी चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, वॉल्यूम है कि नहीं है, इतनी सारी चीजें मैंने आपको बताई, रिजर्व्स है कि नहीं है कंपनी के पास, इन चीजों का ध्यान दिया कीजिए। उसके बाद अब अगला स्टॉक मैं आपको दिखाता हूं। अगला स्टॉक है स्वॉर्ड एज कॉमर्शियल्स लिमिटेड। यहां पर भी कंपनी ने वन रेस टू टेन का स्टॉक स्प्लिट अनाउंसमेंट किया है। दस रुपए की फेस वैल्यू एक रुपए फेस वैल्यू करने जा रही है कंपनी। करंट स्टॉक की प्राइस पांच रुपए तिहत्तर पैसे है। डेट्स की हम बात नहीं करते क्योंकि खरीदना ही नहीं है, तो फिर भी लास्ट डेट है स्टॉक को बाय करने की तेरह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस की। सीधा हम करते हैं बात फाइनेंशियल्स की। इस कंपनी का भी जो मार्केट कैप है वो सिक्स पॉइंट टू टू करोड़ है, छह करोड़ के आसपास है। स्टॉक का पी ट्वेंटी थ्री है जबकि इंडस्ट्री का पी फोर्टी सिक्स है। तो इन रेशियोज की बात नहीं करता हूं मैं, सीधा पांच रुपए तिहत्तर पैसे की करंट प्राइस है, बुक वैल्यू जो है बीस रुपए की है। प्रमोटर के पास भी देखो कोई होल्डिंग नहीं है, तो जिस कंपनी में प्रमोटर की होल्डिंग नहीं है तो या फिर उनके पास एफ I D I की होल्डिंग है कि नहीं है, ये देखने की जरूरत है। कुछ कंपनियां प्रमोटर की होल्डिंग कम होती है लेकिन F I S D I S की होल्डिंग ज्यादा होती है, तो वो भी देखने की जरूरत है। यहाँ पर डेट कंपनी के पास तेरह करोड़ का है, इससे पहले उन्नीस करोड़ के आसपास था, बीस करोड़ के आसपास, तो बीस करोड़ से कंपनी थर्टीन पॉइंट एट करोड़ पे तो ले आई है, लेकिन यहाँ पर मार्केट कैप ही इसका सिक्स पॉइंट टू टू करोड़ है। यहाँ पर अगर आप रेवेन्यू वर्सेस प्रॉफिट का ग्राफ देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि कंपनी को दो हज़ार इक्कीस में बत्तीस लाख का प्रॉफिट हुआ है, अदरवाइज इससे पहले कंपनी को लॉसेस हो रहे थे लगातार। तो यहाँ पर प्रॉफिट जो है वो दो हज़ार इक्कीस में जनरेट किया बत्तीस लाख, लेकिन अब ये हुआ कैसे है प्रॉफिट जनरेट, ये देखना बहुत जरूरी है। तो इसके लिए सबसे पहले हम देखते हैं वॉल्यूम, फिर बात करेंगे आगे। तो दोस्तों ये पांच साल का चार्ट जो है वो ओपन कर लिया है। यहाँ पर देखिए कि वॉल्यूम यहाँ भी बहुत कम रहता है, पचास क्वांटिटी का वॉल्यूम, दो सौ सौ क्वांटिटी का वॉल्यूम, छह सौ क्वांटिटी का वॉल्यूम, दस दो दो क्वांटिटी का वॉल्यूम, सोचो आप दो वॉल्यूम, मतलब दो क्वांटिटी का वॉल्यूम किसे कहते हैं। और उसके बाद देखिए वॉल्यूम की क्या स्थिति है, दस, तेरह, पच्चीस, बीस, उन्नीस, एक, तो मतलब स्थिति बहुत खराब है। एक साल का भी ग्राफ अगर आप ओपन करेंगे तो यहाँ तो कुछ भी नहीं दिखाई देता। यहाँ जरूर जून से वॉल्यूम थोड़ा सा दिखाई दिया है, लेकिन इस वॉल्यूम को देख के कभी भी बाय नहीं करना चाहिए, क्योंकि कब आप स्टक हो जाएंगे इसमें आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि आपने हजार क्वांटिटी खरीद ली क्योंकि प्राइस बहुत कम है। उसके बाद क्या होगा, आप अटक जाएंगे, क्योंकि प्राइस क्या होगी, एडजस्ट हो जाएगी। तो आज जो भी स्टॉक की प्राइस क्लोज चल रही है पांच रुपए तिहत्तर पैसे पे, तो वन रेस टू टेन का stock split होगा तो होगा क्या, ये लगभग सत्तावन पैसे पे ट्रेड करना शुरू कर देगा एक्स डेट के दिन। और उसके बाद लोगों को लगेगा अरे यार ये क्या हो गया। ठीक है, आपको stock split के शेयर मिल जाएंगे, आपकी वैल्यू पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन उसके बाद अगर सेंटीमेंट गड़बड़ हो गई तो ये स्टॉक नीचे ही जाता रहेगा और लोअर सर्किट पर चलेगा और आपको बहुत अच्छा लॉस होने वाला है। अब आगे बात करते हैं कुछ और फाइनेंशियल्स की। अब इसका एक बार पीयर कंपैरिजन देखिए कि कौन है peers. Adani Enterprises, Redington India, Rain Industries, Car Trade Tech, तो ऐसे पी टी सी इंडिया, तो ऐसे तो इसके कंपटीटर हैं, तो इसमें कौन घुसना चाहेगा। पेनी स्टॉक्स के चक्कर में फंस जाते हैं, फिर हम निकल नहीं पाते बाहर। और दिखाता हूं मैं आपको, ये देखिए इनका प्रॉफिट और लॉस। सेल्स की बात करते हैं तो सेल्स तो हो ही नहीं रही है। देखिए जब सेल्स नहीं होगी तो जो भी एक्सपेंस होगा वही क्या बन जाएगा, प्रॉफिट बन जाएगा, तो यानी कि नेगेटिव है हमेशा। देखिए इनको कभी भी प्रॉफिट हुआ ही नहीं है, हमेशा नेगेटिव यानी कि लॉस ही हुआ है इनको। तो उसके बाद अब ये जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है वो पॉजिटिव क्यों आया, क्योंकि इनकी जो इनकम आई है, जो मेन अदर इनकम है, देखिए यहाँ पर अदर इनकम में पॉइंट एट फोर यानी कि चौरासी लाख का प्रॉफिट जो हुआ है इनको वो अदर इनकम से हुआ है। जो इनका मेन स्ट्रीम है उससे तो कुछ प्रॉफिट हो ही नहीं रहा इनकम, वो तो जीरो है, ठीक है ना। तो ये ध्यान देने की जरूरत है। अब अगर नेट प्रॉफिट देखो तो यहाँ पर आपका नेट प्रॉफिट पॉजिटिव दिख रहा है, तो बहुत सारे लोग सिर्फ नेट प्रॉफिट देख के निकल जाते हैं, अरे भैया रेवेन्यू जो एक्चुअल रेवेन्यू है वो तो कुछ है ही नहीं, तो अदर इनकम जो है वो कभी आ गई कभी नहीं आई, वो वाली बात है। तो यहाँ पर अदर इनकम आ गई, यहाँ नहीं आई, तो अदर इनकम नहीं आई तो आपका नेगेटिव हो जाएगा, अदर इनकम आ गई तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो ध्यान रखिएगा। अगली चीज और दिखाता हूँ, बैलेंस शीट देखिए। बैलेंस शीट के अंदर आपको रिजर्व्स जो है वो दिखाई देते हैं यहाँ ग्यारह करोड़ के आसपास, ग्यारह साढ़े ग्यारह। तो कंपनी की बोरोइंग कितनी है, जैसे लगभग बीस करोड़ के आसपास। तो ये जो बोरोइंग है ये जरूर रिजर्व से कम की जा सकती है, लेकिन रिजर्व तो कम ही है, बोरोइंग तो ज्यादा है, उधारी तो ज्यादा है ना। तो ये देखने की जरूरत है कि कंपनी जब तक अपना बिजनेस नहीं बढ़ाएगी, बिजनेस चलेगा नहीं, तब तक क्या मतलब है ऐसे स्टॉक्स को खरीदने का। कभी कंपनी डीलिस्ट हो जाए स्टॉक मार्केट से डी एच एफ एल की तरह, पता भी नहीं चलेगा आपको। फिर क्या होगा, स्टक हो जाएंगे, जितने पैसे होंगे डूब जाएंगे। डी एच एफ एल में हुआ क्या, स्टॉक डीलिस्ट हो गया, शेयर होल्डर्स को एक रुपया नहीं मिला। ऐसी स्थिति होती है कि ले लेते हैं लोग, फंसे रहते हैं पेनी स्टॉक्स के चक्कर में। पेनी स्टॉक की जगह I R C T C जिसने लिया होता, भाई जितना पैसा आप लगाने जा रहे हो उस पेनी स्टॉक में उतना I R C T C में लगा देते हैं। सत्ताईस सौ रुपए पे जब मैंने वीडियो बनाया था तब अगर खरीद लिया होता तो आज अड़तालीस सौ रुपए एंजॉय कर रहे होते आप। तो ये समझने की जरूरत है चीजें कि अच्छे स्टॉक में पैसा लगाओगे तो पैसा डबल हो जाएगा।
लेकिन पेनी स्टॉक्स में और या ऐसे स्टॉक्स में पैसा लगाओगे जहां पर आपको कोई वैल्यू नहीं मिल रही है तो आपका पैसा खत्म हो जाएगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। कैश फ्लो की बात कर लो आप, कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी, जो ऑपरेशन है उससे कितना पैसा आ रहा है, कुछ नहीं आ रहा, सब नेगेटिव पड़ा हुआ है। इन्वेस्टिंग से जरूर पैसा आ रहा है, तो जो इन्वेस्टमेंट है उससे अगर कुछ रिटर्न मिल रहा है तो उसका लेना देना क्या है भाई, उससे तो कोई लेना देना नहीं है। सबसे पहले देखने की जरूरत है भैया जो काम कर रहे हैं, जिसके लिए बिजनेस है, उससे पैसा आ रहा है कि नहीं आ रहा, तो ये चीज जरूर देखा कीजिए। Cash from operating activity, investing नहीं, इन्वेस्टिंग से जो आ रहा है वो एक्स्ट्रा है, ऑपरेटिंग से क्या पैसा आ रहा है, ऑपरेटिंग से पैसा नहीं आ रहा तो मतलब नहीं है ऐसे स्टॉक में घुसने का, ध्यान रखना कभी भी। तो इन दोनों स्टॉक्स में मैंने बहुत सारी डिटेल्स आपको समझाई। ये चार्ट जो है मैंने Tickertape के अंदर ओपन किया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर अगर आप चाहें तो आप इसका प्रीमियम मेंबरशिप भी खरीद सकते हैं, मेरे पास इसका प्रीमियम मेंबरशिप है। यहाँ पर देखिए अब आप, ये एक वीक का मैंने चार्ट ओपन किया, देखिए कंटिन्यूअस अपर सर्किट लग रहा है इसमें। अब क्यों लग रहा है इसमें अपर सर्किट यार समझ नहीं आता है, ठीक है ना। लोग बस अंधाधुंध इसको खरीदने में लगे हुए हैं। ये देखिए, ये देखिए यहाँ से इसने अपर सर्किट लगाना शुरू किया था, अपर सर्किट अभी लग रहा है और अभी लोग लेते रहेंगे, ठीक है ना इसको। लेकिन मैं अभी आपसे कहता हूं कि इस स्टॉक में इन्वेस्टमेंट मत कीजिए, क्योंकि अब इसके बाद जब ये लोअर सर्किट लगना शुरू होगा ना तो ये लोअर सर्किट ही लगता रहेगा। और ये सेम बोनस पे भी लागू होती है कि जब कंपनी बोनस देती है ना तब भी ये चीज देखना बहुत जरूरी है कि कंपनी का बिजनेस क्या है, कंपनी कर क्या रही है, कंपनी को सच में उसके बिजनेस से आय हो भी रही है, इनकम हो भी रही है कि नहीं हो रही है। नहीं हो रही है तो स्टॉक्स में वॉल्यूम कितना रहता है, क्या सच में कंपनी को प्रॉफिट उसके एक्चुअल बिजनेस से आ रहा है या इंटरेस्ट या कुछ इस तरह की इनकम से आ रहा है। तो ये सारी चीजें देखना बहुत जरूरी है। जब तक ये सारी चीजें आप नहीं देखेंगे आपको समझ नहीं आएगा। इन दो स्टॉक से आपको ये समझ में आ जाएगा कि भैया इन तरह के जितने भी स्टॉक है, चाहे वो बोनस हो, डिविडेंड हो, stock split हो, कोई भी कॉर्पोरेट एक्शन हो रहा है यार, हाथ ही नहीं डालना ऐसे स्टॉक में। वीडियो थोड़ा सा बड़ा हो गया है दोस्तों, लेकिन इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा कि यार कैसे स्टॉक्स को देखें, कैसे स्टॉक्स को ना चुने ताकि आप फंस ना जाए। देखो पैसा बहुत कीमती है, पंद्रह मिनट के अगर एक वीडियो से आपको ये पता लग जाता है कि ऐसे स्टॉक में नहीं जाना चाहिए और ऐसे स्टॉक में जाना चाहिए, तो मुझे लगता है वो वर्थ है रादर देन कि आप पांच सात हजार रुपए खो दो, क्योंकि बहुत मेहनत से आप पैसा कमाते हैं तो उसके इन्वेस्टमेंट करने से पहले सारी चीजों को देखना बहुत जरूरी है। किसी के कहने पर स्टॉक में कि यार अपर सर्किट लग रहा है फटाफट खरीद लो और जाओ, तो अपर सर्किट तो लग रहा है लेकिन वो क्यों लग रहा है, वो सेंटिमेंट्स की वजह से लग रहा है कि एक न्यूज है उसके बिहाफ पे वो अपर सर्किट लग रहा है, और जिस दिन वो न्यूज खत्म होगी वो अपर सर्किट की जगह लोअर सर्किट पे चालू हो जाएगा। तो I hope यहाँ पर आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी। आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता हूं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।